इंडिया ने थर्स डे को अगनी 5 बिलिस्टिक मिसाइल को सिक्सेस्वी टेस्ट फाइर किया डियाडियो द्वारा ड्वेल्प की गई इस मिसाइल के एंज 5500 किलो मिटर है जिसमें पूरा एशिया और तकरीबं 70% यूरो पाता है 50 टन भारी 17 मिटर लंबी अगनी 5 मिसाइल इंडिया का ट्रम्प कार्ड है भारत के इलावा यूएस से रशिया चाइना इसराइल नॉर्थ कोरिया और फ्रांस के पास ICBM के विबिल्टिस है मिसाइल का कैनिस्टर लॉंच सिस्टम इसे मनिवर्बिल्टि प्रवाइड करता है चाइना ने कई भार अगनी 5 मिसाइल की डिवैल्मेंट के उपर एतरास जताया है चाइना के कई एक्सपर्ट का कहना है कि अगनी 5 की रेंज 8000 किलो मिटर है और इंडिया इसकी रेंज को कम बता रहा है हाला कि इंडिया अगनी 5 की रेंज को बढ़ाने पर काम कर रहा है और साथ ही में अगनी 6 की डिवैल्मेंट पर काम कर रहा है लेकिन इसकी present range चाइना की CSS 10 Mod 2 ICBM से comparable नहीं है जिसकी range 11,200 km से जादा है US Department of Defense की report के मताबिक चाइना के ICBM Arsenal में तकरीबन 100 ICBMs हैं जिसमें Sillow Based CSS 4 Mod 2 और MIRV Equipped Mod 3 शामिल है DF-41 ICBM जिसकी development expected है कि इस साल कम्प्लीट हो जाएगी ये मिसाइल 10 maneuverable nuclear warheads केरी कर सकती है जिनका वजन 100 से 200 किलो टन से लेकर 1 मेगा टन तक हो सकता है इस मिसाइल की expector range 12,000 km से लेकर 15,000 km है और इसके साथ ये प्रिथवी के हर कोने तक मार कर सकती है MIRV technology के साथ ये अपनी range में multiple targets को target कर सकेगी मार्च 2015 में रिपोर्ट्स आई थी कि चाइना पाकिस्तान को ICBM develop करने के लिए मरद कर रहा है The Washington Post ने रिपोर्ट किया कि शाहिन 3 जिसकी range 1700 km है इंडिया के हर हिसे तक nuclear warheads देवर कर सकती है हला कि पाकिस्तानी जनरल्स का कहना है कि उनकी country tactical weapons के range को बढ़ाने पर काम कर रही है लेकिन ICBM तैमूर की reported development को verify नहीं किया जा सका है तो दोस्तों आज किस वीडियो में अतना है प्लीज लाइक शेर और सबस्क्राइब अगर आपके वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जूर लाइक और शेर करें थैंक्स पर वाचिंग वीडियो जैहन वन्दे मातरम